<laughs> हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप दिख रहे हैं TechBar. आज आप लोगों से मैं बात करने वाला हूं Best smartphone under 20,000 या फिर कहूँ 15,000। मैं दोनों प्राइस रेंज की बात कर रहा हूं। हम क्या करते हैं, लो बजट से लेके मतलब अराउंड साढ़े बारह हज़ार से लेके पूरे बीस हज़ार तक चलेंगे। और यहाँ पर रैंकिंग दी है मैंने सबको और बहुत इंपॉर्टेंट रैंकिंग है ये। आज जो मैंने देख रहा था यार इंटरनेट पे कोई भी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ही नहीं है। अगर कोई बंदा खरीदना चाहता है उसको कोई भी एक अच्छा सोल्यूशन नहीं दिया गया है इंटरनेट पे। तो मुझे लगा मेरे को वीडियो बनानी चाहिए जिससे आप लोग को डायरेक्टली सब कुछ समझ में आ जाए। तो बिना टाइम वेस्ट करे मैं नंबर फाइव रैंकिंग देना चाहूँगा Redmi Note 10 को। गाइज इसका प्राइस जो है साढ़े बारह हज़ार रुपये है और ट्रस्ट मी भाई साढ़े बारह हज़ार के हिसाब से ये कुछ ज़्यादा ही ग्रेट वैल्यू देता है। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हमें स्नैपड्रैगन 678 देखने को मिल जाता है, जो कि ट्रस्ट मी गाइज साढ़े बारह हज़ार रुपये के हिसाब से बहुत ही ग्रेट परफॉर्मेंस ला कर देगा। तो आप इस पर पूरा रिलाई कर सकते हो। और दूसरी बात मैं आप लोग को बता देता हूँ कैमरे के बारे में, जो कि 48 मेगापिक्सल का है और मैंने खुद टेस्ट किया है यार Redmi Note 10 को बहुत टाइम तक। मेरे हिसाब से इसका कैमरा भी जो है प्राइस सेगमेंट को देखते हुए इंसेन परफॉर्म कर रहा है। और हाँ भाई, बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो पाँच हज़ार एम एच की देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत बड़ी मानी जाती है। और ऊपर से 33 वॉट की चार्जिंग टेक्नोलॉजी है यार इसके अंदर, जो कि मतलब बॉक्स में चार्जर भी दे दिया। मतलब जहां आईफोन बॉक्स में से चार्जर हटा रहा है, ये लोग 33 वॉट का महंगा चार्जर दे रहे हैं। बस ये है कि इसके अंदर जो है एमोलेड डिस्प्ले, जो कि बहुत ग्रेट बात है, लाइक बहुत अच्छे कलर्स देते हैं, बट वो 60 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आती है। अगर मैं आप लोग की जगह होता तो मैं एमोलेड 60 हर्ट्ज़ से पिक करता साढ़े बारह हज़ार रुपये में। तो मेरे हिसाब से Xiaomi ने जो है ना ये फ़ोन निकालने के बाद सारा कॉम्पिटिशन खत्म कर दिया है, क्योंकि इसके अंदर डुअल स्पीकर्स भी है और ऊपर से I P fifty three rating भी है, तो हल्की फुल्की पानी की छींटे सह लेगा। तो super value for money, highly recommended. और अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लग रही है ना तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं लाता रहता हूं। और ऑब्वियसली अगर आप लोग जो एक घंटे में कमेंट करोगे तो मैं सारे कमेंट्स का रिप्लाई भी करूंगा। अब इसी बात पे फोर्थ नंबर पे आ जाते हैं हम लोग। अब यहां पर हमें देखने को मिलते हैं 4G या फिर 5G option. तो गेम खेलते हैं। इस वाले कैमरे में बात करूंगा 4G की और इस वाले कैमरे में बात करूंगा मैं 5G phone की। सबसे पहले 4G option की बात करते हैं, जो कि चौदह हज़ार रुपये का मिलता है हमें। वो है Realme 8 4G। मतलब 4G लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फ़ोन आपको सर्च में नहीं मिलेगा। ये चार जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ आता है, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत मस्त पैकेज है। ये फ़ोन दिखने में मेरे को कूल लगा, मेरे पास ब्लैक कलर में आया था, बस ये डेयर टू लीप लिखा हुआ थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है, बट इन शॉर्ट ये फ़ोन लाइट वेट है और सच में गाइस बहुत ही अच्छा दिखता है।
सबसे बड़ी बात मेरे को पता है इसकी क्या लगती है, 64 मेगापिक्सल कैमरा। भाई मज़ा आ गया इसका कैमरा यूज़ करके, बहुत ही सही क्वालिटी वाली पिक्चर्स लेकर आता है और ऊपर से मीडियाटेक जी नाइन्टी फाइव देखने को मिल जाता है। गाइज आप मस्त गेमिंग कर सकते हो इस फ़ोन में, मेरे को वो बात मोस्ट अच्छी लगी है। तो अगर आपको गेमिंग के लिए भी चेकआउट करना हो आप इसको हंड्रेड परसेंट देख सकते हो। और जो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है वो थर्टी वॉट के डार्ट चार्जिंग से आप लोग चार्ज कर सकते हो और फ़ोन को बहुत जल्दी चार्ज करता है। और ये भी एमोलेड स्क्रीन के साथ आता है जो कि डीप ब्लैक्स आपको ला कर देगा और वो बहुत बड़ी बात बन जाती है। और पता है इसमें एक प्रीमियम फीचर भी देखने को मिल जाता है चौदह हज़ार के अंदर, वो है अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर। बहुत ही फैंसी फीचर लगता है। तो ये मेरी फोर जी रिकमेंडेशन थी। और फाइव जी के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो यहाँ पर हमें चौदह हज़ार रुपये में Realme 8 5G देखने को मिलता है। कंफ्यूज मत होना, मैंने जो अभी फोर जी की बात की थी और अब मैं जो हूँ Realme 8 5G की बात कर रहा हूँ। फाइव जी लिखना नहीं तो फिर सर्च में नहीं आएगा। अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर चार जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज देखने को मिलती है गाइस। और एक बात मैं आप लोग को बता देता हूँ, यहाँ पर I P S L C display देखने को मिलती है, बट नाइन्टी हर्ट्स के हाई रिफ्रेश रेट के साथ आती है। जिसको नहीं पता ये हाई रिफ्रेश रेट क्या होता है, तो उससे क्या होता है, स्क्रॉलिंग बहुत ज़्यादा स्मूथ लगती है। अगर आप इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल करते हो, किसी भी वेबसाइट पे या ट्विटर पे, तो वहाँ पर आपको बहुत ही स्क्रॉलिंग का एक्सपीरियंस स्मूथ मिलेगा। तो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मस्त चीज़ रहती है। लेकिन I P S L C display जो है डीप ब्लैक नहीं देती एमोलेड की तरह, ये बंदों की चॉइस रहती है। बट यहाँ पर भी हमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है और 18 वॉट की चार्जिंग है जो कि स्लो है, यहाँ पर दिक्कत है, बट आपको फाइव जी मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 देखने को मिलता है। बहुत अच्छा चिपसेट है गाइज, ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको ला कर देगा और साथ के साथ डुअल फाइव जी ला कर देता है, वो भी इतने कम प्राइस में। ये मुझे अच्छी चीज़ लगती है। हेडफोन जैक भी है और इन जनरल मैं इस फोन को लाइक ओके बताऊंगा क्योंकि 48 मेगापिक्सल का कैमरा है जो कि ओके परफॉर्म करता है। लाइक इसका कैमरा मैं बोलूँगा थोड़ी सी डाउन साइड है, बट फिर से वही बात है, जिसको 5G option चाहिए तो उनको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ आज के टाइम पे करना पड़ रहा है। तो Realme 8 5G मेरी पिक है अगर आपको मतलब थोड़े बजट में चाहिए तो। मेरे पास आओ गाइस, यहाँ पर मैं थर्ड नंबर पे आप लोग को बताता हूँ जो कि बहुत ही स्पेशल फ़ोन लगा है मेरे को और ये सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये का मिल रहा है। अभी फ्लिपकार्ट पे मैंने चेक किया है और इसका नाम है Realme Narzo 30 Pro। Guys अगर मैं इस फ़ोन के बारे में बात करूं तो सच में बहुत ही ग्रेट प्राइस है ये, और अगर आपके पास और कोई स्पेसिफिक कार्ड है एस बी आई वगैरह का तो और भी सस्ता मिल रहा है अभी ये फ़ोन। इसके अंदर जो है 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ग्रेट रिफ्रेश रेट है, बहुत ही स्मूथ फीलिंग आपको ला कर देगा। और ऊपर से यहाँ पर हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U processor देखने को मिलता है जो कि गेमिंग के लिए या फिर नॉर्मल टास्क के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा चिपसेट है। तो ये बहुत सुपर ग्रेट प्राइस बन जाता है मेरे हिसाब से। अगर आपका पंद्रह हज़ार बजट है जिसको आप हंड्रेड परसेंट खरीद लो। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी मिल रही है, ऊपर से थर्टी वॉट की डार्ट चार्जिंग भी मिल रही है जो कि फ़ोन को जल्दी चार्ज करेगा। और मैं आप लोग को फिर से वही बात कह रहा हूँ, ये फाइव जी के हिसाब से ही बहुत अच्छा है और गेमिंग के हिसाब से ही बहुत अच्छा है। और ऊपर से हेडफोन जैक भी देखने को मिल जाता है और 48 मेगापिक्सल का इसका मेन कैमरा मैंने उससे भी फोटोज़ खींची हुई है और वो बहुत अच्छी फोटोज़ लेता है। तो ओवरऑल गाइस पंद्रह हज़ार रुपये में स्टील डील में इसको बोल सकता हूँ, हाईली रिकमेंडेड। आप चेक करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और मैं रिव्यू की भी डाल दूंगा लिंक। अब नंबर टू स्पॉट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर मेरे पास फिर से एक 4G option है और एक 5G option है। अगर मैं 4G option के बारे में बात करूँ तो गाइज ये मेरा फेवरेट है, लाइक सच में मैं दिल खोल के रिकमेंड करता हूँ। उन्नीस हज़ार रुपये में Poco x3 Pro। पता है सबसे बड़ी बात क्या है गाइस इसकी, यहाँ पर स्नैपड्रैगन 860 देखने को मिलता है जो कि किलर परफॉर्मेंस ला कर देता है, लाइक इसके कोई भी आसपास नहीं भटक रहा है उन्नीस हज़ार रुपये में। और ऊपर से यहाँ पर UFS 3.1 storage है जो कि लेटेस्ट है और सुपर फास्ट है। तो गेमिंग के अंदर ये किलर है क्योंकि लिक्विड कूलिंग के साथ भी आता है और हीटिंग बिल्कुल भी नहीं करता है। और ऊपर से हेडफोन जैक वगैरह तो है ही। कैमरे की बात करूँ तो लाइक ओके है, अबव एवरेज ही बोलूँगा। 48 मेगापिक्सल का इसका मेन कैमरा है तो लाइक वो ओके सा है यार, वो मुझे कोई ऐसा खास नहीं लगा। और अगर मैं बैटरी की भी बात करूँ तो यहाँ पर भी इंसेन नंबर्स है, 5160 एम एच की बैटरी और 33 वॉट की चार्जिंग है, ये भी बहुत ही किलर कॉम्बिनेशन है। ऊपर से गोरिल्ला ग्लास 6 के साथ आता है, लाइक बहुत अच्छी प्रोटेक्शन मानी जाती है। और हाँ भाई 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, डुअल स्पीकर्स भी है। तो मतलब समझ रहे हो, अगर आपको दी बेस्ट gaming phone चाहिए ना, इसलिए मैंने इसको नंबर टू स्पॉट पे रखा है। 4G के अंदर ये दी बेस्ट ऑप्शन, मैं मजाक नहीं कर रहा, 100% चेकआउट करना अगर आप गेमिंग करते हो तो। बट 5G option का क्या, यहाँ पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं ख़राब करूँगा। iQOO Z3 हमें ऑप्शन देखने में मिलता है, बट उसके अंदर थोड़े बहुत प्राइवेसी इशू है, इसलिए मैं दिल खोल के रिकमेंड नहीं करता। अगर आपको 5G option चाहिए बीस हज़ार के अराउंड अराउंड, तो मैं इसको हाँ सेकंड नंबर पे दे सकता हूँ। iQOO Z3 checkout कर लेना। अब सबसे बड़े क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, नंबर वन स्पॉट। अब यहाँ पर अगर मैं 4G option के बारे में बात करूँ तो Redmi Note 10 Pro Max आ जाता है, और अगर मैं 5G option के बारे में बात करूं तो Realme X7 आ जाता है, जो कि बहुत अच्छा फ़ोन है 5G के हिसाब से। सबसे पहले 4G option के बारे में बात करते हैं। जो Redmi Note 10 Pro Max है ना गाइस, वो 108 मेगापिक्सल कैमरे के साथ आता है और वो दी बेस्ट कैमरा क्वालिटी देता है। और इतना ही नहीं, अगर मैं इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो आज तक इस प्राइस सेगमेंट में सुपर एमोलेड और 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, दोनों चीज़ किसी ने भी एक साथ नहीं दी है। तो यहाँ पर Redmi ने नए फ़ोन लॉन्च करके पूरा कंपटीशन ही फिनिश कर रखा है आज तक, ये बहुत ग्रेट बात बन जाती है। बाकी इसके अंदर 5020 एम एच की बैटरी भी है, 33 वॉट की चार्जिंग भी है। इस फ़ोन में क्या नहीं है, कई कई बार तो ऐसा लगता है लाइक इन्होंने कंपटीशन सच में पूरा खत्म सा ही कर दिया था। परफॉर्मेंस में भी इन लोगों ने कुछ कट नहीं किया है। स्नैपड्रैगन 732G है गाइस इसके अंदर, बहुत अच्छा प्रोसेसर है ये। और एक बात मैं आप लोग को बता देता हूँ, ये फ़ोन दिखने में दी बेस्ट बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। ये पूरा फ्रंट और बैक जो है ग्लास के साथ आता है। और एक बार इसका ना गोल्डन कलर देखो, ये किल कर देता है भाई।
अगर आपको कोई एक ऐसा फ़ोन चाहिए जो कि ओवरऑल दी बेस्ट क्वालिटी लाकर देता हो, ट्रस्ट मी गाइस, वो Redmi Note 10 Pro Max है। ये मेरी फेवरेट चॉइस है। नंबर वन 5G ऑप्शन देखने को मिल जाता है Realme x7। अगर गाइस मैं इस फ़ोन की बात करूँ तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ग्रेट है। MediaTek Dimensity 800U देखने को मिल जाता है, क्रेजी प्रोसेसर है, एफिशिएंट है और 4310 mAh की बैटरी है, फिर भी इसकी बैटरी लाइफ सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है इस प्राइस सेगमेंट में। तो अगर आपको लंबा चलने वाला फ़ोन चाहिए हो तो वो ये है, और 5G ऑप्शन तो देता ही है इसका प्रोसेसर, ये बहुत किलर चीज़ बन जाती है। अगर मैं कैमरे की भी बात करूँ ना तो यहाँ पर 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और कैमरा क्वालिटी गाइस इंसेन है। Realme के फ़ोन सच में बहुत अच्छी फोटोज़ खींचते हैं। और हाँ भाई, यहाँ पर तीन कमियाँ देखने को मिल जाती है कि इस फ़ोन के अंदर हेडफोन जैक नहीं है, 60 हर्ट्ज़ की इसकी एमोलेड डिस्प्ले है तो यहाँ पर कोई हाई रिफ्रेश रेट नहीं है और आप स्टोरेज को एक्सपेंड नहीं कर सकते। लेकिन जो 50 वॉट की चार्जिंग है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है, लाइक चुटकियों में फ़ोन चार्ज करता है। तो ओवरऑल ऊपर से लाइट वेट इतना ज़्यादा है, लाइक बिल्कुल ही पेपर टाइप लगता है फ़ोन, तो ये भी एक अच्छी चीज़ बन जाती है। तो मेरे को ये बहुत ही सटल डिज़ाइन लैंग्वेज लगी थी इसकी, मुझे ये फ़ोन सच में बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर 5G के अंदर ये दी बेस्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है अभी तक। तो यहाँ पर ये पूरी वीडियो खत्म हो जाती है। मैंने पूरी कोशिश करी है कि 4G और 5G दोनों ऑप्शन आप लोग को बेस्ट से बेस्ट अभी बता दो, ये कंफ्यूजन बहुत ही मार्केट में, और ऑब्वियसली आप लोग कमेंट करना जिससे मैं आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई करूँ और पूरी कोशिश करूँगा कि मैक्सिमम कमेंट्स का रिप्लाई मैं कर दूँ। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर कर ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी TechBarArmy को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।